Hello everyone, good evening to all of you. Once again welcome back on my YouTube channel learn with concept by Archana vishwakarma. Hope you are good. Now it's me signing in. Now हमारा क्वेश्चन सीरीज में चल रहा था क्वेश्चन नंबर टेन, जो हम साइकोलॉजी के क्वेश्चन डिस्कस कर रहे थे। तो आज का हमारा क्वेश्चन नंबर टेन है define learning, explain any two theories of learning. देखिए ये लर्निंग जो है, लर्निंग की थ्योरीज है, ये B Ed M Ed NET सभी के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और आप एजुकेशन सब्जेक्ट से कुछ भी कर रहे हो, चाहे पीजी कर रहे हो, चाहे एम एड कर रहे हो या ग्रेजुएशन में भी है, तो आपको ये काम आएगा। तो क्वेश्चन हमारा यहाँ पर पूछा हुआ define learning and explain two theories of learning. यहाँ पे आपको लर्निंग को पूरा एक्सप्लेन करना है और उनमें से किसी दो थ्योरी को भी एक्सप्लेन करना है। तो सबसे पहले हम लर्निंग का इंट्रोडक्शन देंगे, ठीक है। लर्निंग से ही रिलेटेड हमारी कुछ डेफिनेशन है यहाँ पे, Crow and Crow, Skinner, Gates, Woodworth, ठीक। फिर अगली हेडिंग हमारी है फीचर्स ऑफ लर्निंग, आप इसको देख लीजिएगा, ये सारे फीचर्स हैं, फाइव फीचर्स यहाँ पे। नेक्स्ट पेज में मूव करेंगे तो और भी फीचर्स दे रखे हैं लर्निंग के, तो आप देखिएगा। अब हम बात करते हैं थ्योरीज ऑफ लर्निंग, जैसे हमारा क्वेश्चन पूछा हुआ था थ्योरीज ऑफ लर्निंग में बहुत सारी थ्योरीज हैं लर्निंग की, आपको जो याद हो, जो अच्छे से कमांड हो, जिसको आप समझते हो, आप उसको लिखिएगा। तो यहाँ पे नेक्स्ट हेडिंग दे रखी है थ्योरीज ऑफ लर्निंग, उसके बाद नेक्स्ट दे रखी है थ्योरीज ऑफ क्लासिकल कंडीशनिंग। तो यहाँ पे एक इनको ये थ्योरी जो क्लासिकल कंडीशनिंग है वो पावलोव की थ्योरी आप जानते होंगे, इस थ्योरी के बारे में लिखा है, पूरा एक्सपेरिमेंट लिखा है इन्होंने। Move on the next page, जितने प्रिंसिपल हैं पावलोव की थ्योरी के कंडीशंस के, ठीक है, प्रिंसिपल्स ऑफ कंडीशनिंग, तो ये सारे प्रिंसिपल दे रखे हैं यहाँ पे, नाइन प्रिंसिपल्स दे रखे हैं, आप इन नाइन प्रिंसिपल्स को देख लीजिएगा और लिखिएगा, ठीक है। फिर है इसका educational implication of classical conditioning theory, तो इसका एजुकेशनल इम्प्लीकेशंस क्या है आप उसको देखिएगा। देखिए एजुकेशनल इम्प्लीकेशन हमको लिखना ज़रूरी होता है बीएड कंटेक्स्ट में कि इस थ्योरी का यूज़ क्या है बेसिकली शिक्षा के लिए, या इसका शैक्षिक निहितार्थ क्या है। तो देख लीजिए एजुकेशनल इम्प्लीकेशंस में क्या दे रखे हैं, कितने पॉइंट्स दे रखे हैं, सिक्स पॉइंट्स हैं यहाँ पे। ये इनकी पहली थ्योरी थी, ठीक है। ओके, दूसरी थ्योरी उन्होंने दो पूछी है ना, दो को एक्सप्लेन करना है, तो पहले इन्होंने एक्सप्लेन कर दी थी कंडीशनिंग थ्योरी पावलोव की। अब दूसरी थ्योरी है इनसाइट थ्योरी ऑफ लर्निंग, जो कि कोहलर की है, आप इसको भी देख सकते हो, गेस्टाल्ट थ्योरी है, यहाँ पे इंट्रो दे रखा है, ठीक। तो उस थ्योरी को आप पूरा अच्छे से लिखिए गेस्टाल्ट थ्योरी के बारे में, insight theory of learning. Move on the next page. Next page में इसके लॉज क्या हैं, लॉज ऑफ लर्निंग वो बताया इन्होंने। पहला law of law of similarity, law of proximity, law of closure, law of continuity, law of contrast.
ठीक, move on the next page. तो जैसे कि एजुकेशनल इम्प्लीकेशन आपको बताना ही होता है हर थ्योरी का, तो यहाँ पे educational implication of the theory of insight, तो यहाँ पे बहुत सारे थ्योरीज दे रखी हैं, एट, एट दे रखी हैं एजुकेशनल इम्प्लीकेशन। बाकी आपको जो भी इस थ्योरी को पढ़ के लगता हो कि एजुकेशनल इम्प्लीकेशन क्या हो सकता है इस थ्योरी का, आप अपने मन से भी लिख सकते हैं। बाकी ये पॉइंट सफिशिएंट है आपके लिए। तो आई होप क्वेश्चन आपको क्लियर हुआ होगा और ये क्वेश्चन डेफिनेटली इंपॉर्टेंट है, लर्निंग से आप बच नहीं सकते हैं अगर आप साइकोलॉजी पढ़ रहे हैं, चाहे B.Ed के लिए और चाहे M. Ed के लिए। ओके, ये क्वेश्चन डालने का मेरा बस मेन मोटो यही है कि आपको समझ में आए कि ये क्वेश्चंस में आपको कितने कंटेंट लिखना है। ठीक है, तो hope you understand this video and video थोड़ा भी बेटर है आपके लिए, हेल्पफुल है, नीडफुल है, रिक्वायर्डफुल है, तो do like share subscribe my YouTube channel. और ये हमारा क्वेश्चन था, ठीक है। So thanks for watching the video.